प्रियांका चेहर चौधरी ही शो जीतने वाली हैं जी हां प्रियांका ने साफ कर दिया है अब भई घर के अंदर तो प्रियांका कमाल कर ही रही है लेकिन घर के बाहर एक अलग कमाल हो रहा है जो मैं आपको बताने आदे हूँ वल हलो गाईज और वेलकम टू फीफा फूज मैं हूं जोती नाहक जैसा मैंने कहा कि घर के अंदर एक अलग कमाल चल रहा है और घर के बाहर एक अलग बवाल मचा हुआ है जहां एक तरफ सारे घरवाले भी प्रियांका को टफ कॉम्पेटिटर मानते हैं सारे घरवालों का य हो रहा है कि कैसे इस सीजन की एकलौती विनर होने का पूरा पोटेंशल जो है वो प्रियांका चाहे चौधरी में नजर आता है तो चलिए देरी किस बात की प्रियांका चाहे चौधरी में प्रियांका चाहे चौधरी में प्रियांका इस सीजन में विनर होने की सबसे जादा केपिबिल्टीज दर्शाती है कैसे स्ट्रॉंग है ओपिनेटर है हर मुद्दे पर अपनी राय रखती है जहां नहीं जरूरत वहां भी रखती है एक परस्वल कनेक्ट उनका ना सिर्फ अंकित से हैं अंकित के अलावा अगर उनोंने घर में कोई रिष्टा बनाया तो वो था अर्चना से क्योंकि अर्चना के लेकिन आप उनके साथ भले ही कुछ ना करें उनके साथ हो जरूर गलत जाता है और वो वक्त में अपने आप सब को दिख जाता है मैं आपको बता दूँ कि इस वक्त प्रियांका जो है उनको 3 million tweets का benchmark वो अरड़ी रूल कर चुकी है प्रियांका के fandoms ने यह तस्वीर शेर की है और यह post शेर किया है यहाँ पर काफी कुछ लिखा है मैं आपको बताती हूँ प्रियांका चहर चौधरी अरड़ी ruling with 3 million votes with the lead of approximately 7 lakh votes 7 lakh trends and tweets her aura and popularity is unmatchable यान की अब तक Big Boss की history के 16, Big Boss 16 की history में जितने भी tweets और trends अब तक हो रहे हैं उनमें maximum अगर सबसे जादा 3 million का trend किसी के नाम पर आया है तो वो प्रियांका चहर चौधरी के नाम पर आया है इसी से कही ना कही उनकी popularity दिख रही है यान की प्रियांका जो है वो ना सिर्फ ट्रोफी जीतने के काबिल है बलकि My Glam जीत कर भी प्रियांका ही लेकर जाने वाली है तो क्या कहेंगे इस बात पर पताईएगा